सभी को मेरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में सभी का स्वागत है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ अलग पॉइंट बताने वाले हैं, क्योंकि रिजल्ट के दौरान क्या-क्या आपको समस्याएँ फेस करने को देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले सभी को बहुत-बहुत बधाई, क्योंकि आप सभी के जो री इवैल्यूएशन के रिजल्ट थे वो पब्लिश कर दिए गए हैं। दूसरा, सप्लीमेंट्री का इन्होंने डेट भी इशू कर दिया है फॉर्म भरने की और जो है एग्ज़ामिनेशन की। तीसरे नंबर पे आता है कि आपके एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पे होंगे। तो इस सारी जानकारी के लिए आप जो है वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम सारी जानकारियाँ आपको अपडेट करेंगे। दूसरा, सबसे बड़ी बात यह है कि जिन विद्यार्थियों के सभी सब्जेक्ट में पास भी दिख रहा है और लेकिन जो है उनको पास होने के बाद भी उनकी मार्कशीट में केवल और केवल दिखाई दे रहा है कि मार्कशीट में फ़ेल दिखाई दे रहा है। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। कुछ विद्यार्थी हैं कि उनको ओटीपी नहीं जा रहा है, तो ओटीपी के लिए भी सारी जानकारी हम इसमें साझा करने की कोशिश करेंगे। आप एक एक करके, और जो देखने वालों की संख्या होती है वो 200, 300, 400, 500 या काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, लेकिन लाइक करने वालों की संख्या कम होती है। तो ये वीडियो हम आप सभी के लिए बनाते हैं जो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किए हैं, जिससे वो नई-नई जानकारी अपडेट रह सकें। चलिए आगे हम एक एक करके करीब काफ़ी स्टेप में इसको बताने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को कहीं भी स्किप मत करना, क्योंकि अगर आप थोड़ी सी भी स्किप करोगे तो आपके लिए समस्याएँ बनी की बनी रह जाएंगी। क्योंकि एक बार अगर इस वीडियो को अच्छे से देख लोगे तो आपको बार-बार मैसेज फ़ोन करने की ज़रूरत किसी को नहीं पड़ेगी। हाँ, इस वीडियो में जैसा कि हमने एक मार्कशीट शॉर्ट स्क्रीन लिया है, तो इस मार्कशीट में देखिए रिजल्ट लिखा हुआ फेल, लेकिन इनके अगर हम सब्जेक्ट की बात करें कि कौन से सब्जेक्ट में फेल है, तो देख सकते हैं किसी भी सब्जेक्ट में इनका फेल नहीं है, फिर भी इनको उन्होंने फेल दिखाया है। तो इसका ये रीज़न हो सकता है कि इनके टेक्निकल इशू है, तो इसमें किसी बच्चे को घबराने की या परेशान होने की कोई विषय नहीं है। और दूसरा, रिजल्ट का जो इन्होंने टाइम दिया है वो 16 नवंबर 2023 को, यानी कि जो उन्होंने फर्स्ट टाइम में रिजल्ट पब्लिश किया था उसी रिजल्ट को ही इन्होंने दोबारा से पब्लिश किया है, उसी में ही इन्होंने अपडेट करने की कोशिश की है। चलिए अब आगे की वीडियो में आगे की जानकारी आप तक साझा कर। कुछ विद्यार्थियों का ये कहना था कि सर ग्रेस मार्क मिले हैं या नहीं मिले हैं, मिले हैं तो कैसे मिले हैं, उसके बारे में भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करने की कोशिश करेंगे। क्योंकि एक एक जानकारी अगर आपको हो जाएगी तो हम मतलब बार-बार आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जैसा कि इस पेपर में आपको दिखाई दे रहा है, इन्होंने जिसका भी पेपर है उन्होंने पहले पेपर में बहुत अच्छे नंबर उनको प्राप्त हुए, करीब देखा जाए तो बत्तीस नंबर। उसके बाद दूसरा पेपर जो बात करें तो उनको पंद्रह नंबर मिले थे, लेकिन जो री इवैल्यूएशन फॉर्म भरे गए थे तो उसके दौरान उनको तीन नंबर का ग्रेस मिला हुआ है। और इसी तरह से आगे जो एब्सेंट की बात होती है, यानी कि जो प्रेजेंट है तो तो ठीक है, लेकिन एब्सेंट की बात करें तो जो एब्सेंट है वो फेल है। बाकी इनके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। मुझे उम्मीद था कि अगर ये प्रेजेंट होते तो ये अवश्य ही पास हो जाते, क्योंकि एब्सेंट होने की वजह से इनकी, क्योंकि प्रैक्टिकल में कोई भी विद्यार्थी फेल नहीं हुआ है, लेकिन फेल वही हुई हैं जो एब्सेंट हैं, तो उसमें कोई मतलब घबराने या उसी विषय नहीं है। क्योंकि आगे की जानकारी आप ध्यान से सुनेंगे तो मैं आगे की जानकारी में आपको क्लियर कर देंगे कि आपको आगे क्या करना हो।
हाँ, अब हम सबसे महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाले हैं कि आपके Supplementary Exam कब लगेंगे, कैसे लगेंगे, क्यों लगेंगे। और दूसरा, हमने एक बात नहीं आपको बताई कि जो आपके रिजल्ट चेक करने का जो प्रोसेस है वो केवल और केवल अभी इंस्टीट्यूट को है। बच्चे परेशान ना हों, क्योंकि आज यानी छः तारीख है। हमने इस वीडियो को दोबारा इसलिए बनाया है ताकि बच्चे जो उनकी प्रॉब्लम है वो थोड़ा सॉर्ट आउट हो सके, या उनकी जो समस्याएँ हैं, काफ़ी विद्यार्थी बेचारे रात रात तक लगे रहें लेकिन उनका रिजल्ट क्लियर नहीं हुआ, या वो देख नहीं पाए तो उनको मतलब रात रात भर पता नहीं नींद आई होगी बेचारों को या नहीं। तो उसी उसी संदर्भ में इस वीडियो को हमने बताया। तो ये वीडियो कल की है, ये सॉरी ये सर्कुलर कल की है, लेकिन हम आपको बताना इसलिए चाहते हैं क्योंकि अगर आपको हम एक बार बता देंगे तो आप आसानी से इस चीज़ को समझ जाएंगे, बाकी आपको कोई तकलीफ़ नहीं होने वाली है। तो आप लोग धैर्यपूर्वक इस वीडियो को पूरा अवश्य देखें और लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, जिससे आपके साथ साथ दूसरों का भी पूरा पूरा फ़ायदा हो सके। तो आप लोग जो भी सेंटर आपके हैं, एग्ज़ाम सेंटर, उनकी कॉलेज से आप संपर्क कर सकते हैं कि आपका रिजल्ट जो आया नहीं है, क्यों नहीं आया, क्या वजह है, या कितने नंबर आए हैं, तो आप उसकी जानकारी ले सकते हैं। दूसरा, जो सप्लीमेंट्री का जो इन्होंने डेट दिया है उसकी छः तारीख है, छः मार्च 2024 से फॉर्म खुलेंगे, यानी आज से फॉर्म खुल जाएंगे। यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा। तो आप कोशिश करिए कि जो है आज का आप और वेट कर लिए तो आज ओटीपी भी आएगी और सब कुछ काम होंगे। तो ये सर्कुलर जो पहले 20 फरवरी दो हज़ार दो हज़ार चौबीस में दिया गया था, उसके संबंध में ये वीडियो सॉरी ये सर्कुलर दोबारा से आरसीआई द्वारा पब्लिश की गई है। इसमें इन्होंने साफ-साफ ये बताया कि जो बच्चों का सप्लीमेंट्री फॉर्म का डेट है वो तीन सोल छः मार्च 2024 को शुरू होगा और जो अंतिम तिथि है वो 12 मार्च तक जाएगी। यानी कि जिन विद्यार्थियों को एक या दो पेपर में रह गए हैं तो वो सप्लीमेंट्री फॉर्म अप्लाई करके अपना जो है फॉर्म भर सकते हैं। दूसरा, अब हम बात करने वाले इनके एग्ज़ाम कब होंगे, एग्ज़ाम के बारे में भी आगे हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। एग्ज़ाम की जो उन्होंने तिथि जारी किया है वो 18 तारीख से लेकर के, यानी 18 मार्च 2024 से लेके 23 मार्च 2024 तक होंगे। और इनकी जो एडमिट कार्ड जारी होंगे वो 14 तारीख से लेकर के 16 तारीख के एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। तीसरी अब सबसे बड़ी बात रही कि अब इनका एग्ज़ाम कहाँ होगा, क्योंकि सभी बच्चों को टेंशन होती है ना कि एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पड़ेंगे। तो यहाँ पे लिखा गया है, हम सर्कुलर सर्कल कर देते हैं, आप लोग ध्यानपूर्वक इसको देख लीजिए। Government institute across the country, यानी कि भारत के किसी भी सरकारी इंस्टीट्यूट में या <clears throat> भारत सरकार के मान्यता प्राप्त या स्टेट गवर्नमेंट से मान्यता प्राप्त सेंटर में, जैसे सी आर सी हुए, जैसे सी आर सी में भी हो सकता है एग्ज़ाम, या गवर्नमेंट इंटर कॉलेज में भी हो सकता है, जैसे लास्ट टाइम बच्चों ने एग्ज़ाम में शामिल हुए थे। और दिल्ली में भी कई सारे सेंटर्स हैं, वहाँ भी एग्ज़ाम आपके हो सकते हैं। तो इसलिए आपको उसकी टेंशन को छोड़ करके केवल और केवल ज़रूरी है कि आपको किस चीज़ पे फोकस करनी है। केवल और केवल आप ही जिसके बच्चों को रिजल्ट क्लियर नहीं हुए हैं, एक या दो पेपर में रहेंगे तो आपको घबराने परेशानी का कोई विषय नहीं है। आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप पुनः मेहनत करेंगे तो हो सकता है कि जो अट्ठारह नंबर से पास हुए तो हो सकता है आपका अट्ठाईस भी आ जाए, तीस भी आ जाए, बत्तीस भी आ जाए, हो सकता है फोर्टी फाइव में से थर्टी एट हो जाए, थर्टी नाइन भी नंबर आपको प्राप्त हो सकते हैं। इसलिए आप लोग बिना घबराए, बिना परेशान हुए अपनी जो तैयारी है उसको कंटिन्यू करिए, जिससे आप अच्छे नंबर से पास आउट हो सके। मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग इस बार बहुत ही अच्छे नंबर से पास होने की जो समस्या है, जो आपको टेंशन लग रही थी, तो आप लोग मेहनत करेंगे तो उम्मीद है कि अच्छे नंबर से पास आउट हो जाएंगे। इस वीडियो को दोबारा हमारा बनाने का एक ही मकसद था कि कुछ बच्चों की जो सस्पेंस है वो क्लियर हो जाएगी। और कुछ बच्चे ने कमेंट किया कि सर मेरा ओटीपी नहीं आ रहा, तो ओटीपी के लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन की कोई विषय नहीं है, क्योंकि आज छः तारीख है, जैसा कि यहाँ पे दिख भी रहा है। छः मार्च 2024 से पोर्टल को आपको दोबारा खोला जाएगा, पोर्टल ओपन होंगे, उस दौरान आपके ओटीपी भी आएगी, सब कुछ आएगी। आज का और इंतज़ार करें। इस वीडियो के लिए, इस जानकारी के लिए मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे से समझ रहे होंगे। एक दूसरे के साथ शेयर ज़रूर करें, जिससे जो है आपको जो ये प्रॉब्लम है वो दूर हो सके। और क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी बेचारे अभी उनको क्लियर नहीं है कि रिजल्ट आया नहीं आया, तो इसलिए अपने कॉलेज से और दूसरा कॉलेज से अपने जो है रिश्ते को ख़राब मत करें, क्योंकि आपके ये डिग्री डिप्लोमा तो ले लिए हैं, लेकिन उसके बाद इन फ्यूचर आपको हमेशा अपने शिक्षक की हमेशा ज़रूरत पड़ती है। इसलिए अपने शिक्षक की हमेशा सम्मान करें, क्योंकि <clears throat> शिक्षक वही या शिक्षा वही जो हमें मुक्ति का राह दिखाए। समझ रहे हैं ना, भगवत गीता में ये श्लोक लिखा गया है, कर्म वही जो हमें <clears throat> मुक्ति का राह दिखाए, शिक्षा वही जो हमें ज्ञान का संचार करे। इसलिए अपने शिक्षक का, अपने बड़ों का हमेशा सम्मान करें। और इस वीडियो के लिए आज के लिए बस इतना। बाकी जो भी अपडेट आती है, आज कैसे फॉर्म भरा जाएगा उसके बाद अगर जैसे भी प्रोसेस आती है, फिर मैं स्टेप बाय स्टेप आपको उसको भी बताने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। उसकी ज़्यादा फीस नहीं होगी और जैसे अपडेट होगा मैं आपको अवश्य बताऊंगा। आगे के लिए इसको लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें, जिससे सभी को इस चीज़ का फ़ायदा हो। चलिए फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को राधे राधे, सभी को शुभकामनाएं।